banka जिला के amarpur के युवा जदयू के पूर्व प्रखंड अध्यक्ष पंकज कुमार राय के घर से अंग्रेजी शराब बरामद किया गया है। उत्पाद निरीक्षक अरुण कुमार मिश्रा ने बताया कि गुप्त सूचना पर उत्पाद निरीक्षक प्रमोद कुमार मंडल के नेतृत्व में इंग्लिश गांव में छापेमारी की गई, जहां पंकज कुमार राय के घर से 750 एमएल की तीन बोतल एवं 375 एमएल की दो बोतल अंग्रेजी शराब बरामद की गई है। उन्होंने कहा कि आदतन उत्पाद अधिनियम के तहत विधानसभा चुनाव में शराब माफियाओं के खिलाफ कार्रवाई की जा रही है। मालूम हो कि पंकज कुमार राय amarpur के युवा जदयू के प्रखंड अध्यक्ष थे। उन्हें मार्च महीने में पद से हटा दिया गया था। हालांकि वह पार्टी में अब भी सक्रिय हैं। amarpur थाना परिसर में रविवार के दिन दुर्गा पूजा को लेकर शांति समिति की एक बैठक का आयोजन किया गया। बैठक की अध्यक्षता थाना अध्यक्ष अरविंद कुमार राय ने किया। बैठक में मुख्य रूप से सीओ सुनील कुमार शाह, बीडीओ राकेश कुमार उपस्थित थे। बैठक में उपस्थित पूजा समिति के सदस्यों को संबोधित करते हुए बीडीओ ने शांतिपूर्ण माहौल में पूजा संपन्न कराने की अपील की। इन्होंने कोरोना काल को देखते हुए सभी पूजा समितियों से स्वागत द्वार उद्घोषक यंत्र नहीं बजाने की अपील की। साथ ही उन्होंने बताया कि पंडालों एवं कंटेनमेंट जोन में प्रतिमा स्थापित नहीं की जाएगी, मंदिरों में ही प्रतिमा स्थापित करने की अनुमति है। पूजा स्थल पर मेला का आयोजन नहीं किया जाएगा। साथ ही पूजा में बलि प्रथा पर पूर्ण रूप से प्रतिबंध लगाया गया है। विसर्जन में जुलूस निकालने पर पूर्ण रूपेण प्रतिबंध लगाया गया है। उन्होंने पूजा समिति के सदस्यों को सोशल डिस्टेंस एवं पूजा करने आए भक्तों को मास्क पहनकर आने की अपील करने का निर्देश दिया। उन्होंने बताया कि हर हाल में 25 अक्टूबर को प्रतिमा विसर्जन कर लेना है। नियम का उल्लंघन करने वाले पूजा समितियों का लाइसेंस रद्द करने के साथ साथ विधि सम्मत कार्रवाई की जाएगी। उन्होंने बताया कि गैर कानूनी रूप से हाट बाजार लगाने वालों को चिन्हित किया जा रहा है, वैसे लोगों पर कार्रवाई की जाएगी। इस अवसर पर amarpur दुर्गा पूजा समिति के अध्यक्ष प्रदीप कुमार उर्फ पप्पू शाह, अशोक शाह, संजय शाह, भरको पंचायत के सरपंच सुरेंद्र शाह, सुरेंद्र शर्मा समेत क्षेत्र के विभिन्न गांवों से आए पूजा समिति के सदस्य उपस्थित थे। amarpur शाहकुंड मुख्य मार्ग का दौना मोड़ एवं मेढ़ियानाथ के बीच बालू ट्रैक्टर से रंगदारी वसूलने के क्रम में अपराधियों ने ताबड़तोड़ गोलीबारी की घटना को अंजाम दिया। गोलीबारी से आस पड़ोस का इलाका थर्रा उठा। वहीं गोलीबारी की घटना में एक ट्रैक्टर चालक जख्मी हो गया। जख्मी चालक amarpur थाना क्षेत्र के दिग्घी पोखर गांव निवासी राजू यादव का 20 वर्षीय पुत्र राहुल यादव बताया गया। अपराधी युवक को जख्मी हालत में छोड़कर फायरिंग करते हुए फरार हो गए। घटनास्थल पर मौजूद चालक के मित्र अवधेश यादव जख्मी चालक को उठाकर इलाज के लिए स्थानीय रेफरल अस्पताल लेकर आए, जहां डॉक्टर अशोक कुमार शाह ने युवक का प्राथमिक उपचार कर गंभीर स्थिति को देखते हुए बेहतर इलाज के लिए भागलपुर के मायागंज रेफर कर दिया।
अस्पताल परिसर में जख्मी युवक के साथी ने बताया कि रोजाना की भांति ट्रैक्टर में बालू लोड कर चिड़ैया गांव में बिक्री कर वापस amarpur आ रहे थे। तभी दौना मोड़ और मिढ़ियानाथ के बीच शाहकुंड थाना क्षेत्र के रसुल्ला गांव निवासी मोहम्मद राजा, बकचप्पर गांव निवासी कृष्णानंद सिंह, छोटू सिंह, सिंचू सिंह एवं अन्य लोगों ने हथियार के बल पर रास्ता रोक लिया और चालक से रंगदारी मांगने लगा। विरोध करने पर फायरिंग करने लगा। फायरिंग के दौरान चालक के जांघ में दो गोली लग गई। गोलीबारी की आवाज सुनकर कुछ लोग घटनास्थल पर पहुंच गए, तभी सभी अपराधी फायरिंग करते हुए फरार हो गए। banka के Fullidumer बाजार में एक स्टार बस से कुचलकर मिथिलेश मांझी के छह वर्षीय पुत्र सागर कुमार की मौत हो गई। घटना के बाद उसे इलाज के लिए Fullidumer अस्पताल में भर्ती कराया गया। प्राथमिक उपचार के बाद डॉक्टरों ने उसे भागलपुर रेफर कर दिया, जहां इलाज के दौरान उसकी मौत हो गई। घटना के बाद गुस्साए स्थानीय लोगों ने करीब दो घंटे तक Fullidumer मुख्य सड़क को जाम कर दिया, जिससे इस मार्ग से आने जाने वाले लोगों को काफी परेशानी हुई। जाम की सूचना पाकर बीडीओ विकास कुमार, सीओ अखिलेश कुमार सिन्हा, थानाध्यक्ष मोहम्मद सफदर अली एवं प्रखंड प्रमुख गौतम प्रकाश ने परिजनों एवं स्थानीय लोगों को समझा बुझाकर जाम हटवाया। परिजनों ने बताया कि अपनी मां के साथ रविवार की दोपहर बाजार में घरेलू सामान खरीदने गया था, जहां सड़क पार करते समय वह amarpur की ओर से आ रही एक स्टार सर्विस बस की चपेट में आ गया, जिसके चक्के से कुचलकर वह गंभीर रूप से जख्मी हो गया। घटना के बाद चालक बस लेकर फरार हो गया, जिसे Fullidumer पुलिस ने खेसर बाजार से जब्त कर लिया। इधर मृतक के पिता ने Fullidumer थाने में आवेदन देकर न्याय की गुहार लगाई है।